नमस्कार, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बिहार के तमाम बड़ी खबरें जो आपके लिए जरूरी है उसे देखेंगे। तो फटाफट से आप सभी इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दे और आप बिहार के किस जिले में रहते हैं साथ ही हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर पूछें। आज की पहली खबर, तेरह सौ बारह हेड कांस्टेबल की भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू। जी हाँ, बीएसएफ ने हेड कांस्टेबल के तेरह सौ बारह पदों पर भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं। इच्छुक अभ्यर्थी official website R E C T T dot B S F dot government dot in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। बीएसएफ में हेड कांस्टेबल पदों के लिए बारहवीं पास अभ्यर्थी ही आवेदन कर सकते हैं। इस भर्ती में कुल तेरह सौ बारह रिक्तियां हैं, जिनमें से नौ सौ बिरासी पद हेड कांस्टेबल के लिए और शेष तीन सौ तीस रिक्तियां हेड कांस्टेबल पदों के लिए है। बीएसएफ की इस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन का लिंक इक्कीस अगस्त दो हज़ार बाईस से एक्टिव हो चुका है। अभ्यर्थी अब उन्नीस सितंबर दो हज़ार बाईस तक आवेदन कर सकेंगे। बड़ी खबर, patna में नौकरी के लिए प्रदर्शन कर रहे टेट पास बेरोजगारों पर बरसाई गई लाठियां। जी हां, बिहार की राजधानी patna में कल बीटेट पास शिक्षक अभ्यर्थियों ने प्रदर्शन किया। डाक बंगला चौराहे पर अफरा तफरी का माहौल बन गया। प्रदर्शनकारी शिक्षक अभ्यर्थी अपनी मांगों को लेकर डटे हुए थे। उनका कहना था कि सातवें चरण के शिक्षक नियोजन की विज्ञप्ति निकले बगैर वे वापस नहीं जाएंगे। पुलिस के पदाधिकारी और patna सदर एसडीएम उन्हें समझाने में लगे थे। इसी बीच मौके पर तैनात एक पदाधिकारी ने एक प्रदर्शनकारी की लाठियों से पिटाई कर दी। उनके साथ सुरक्षा में तैनात सिपाहियों ने भी सड़क पर गिरे अभ्यर्थियों को लाठी से पीटा। डाक बंगला चौराहे पर दंडाधिकारी के रूप में तैनात ADM law and order K K Singh ने उस अभ्यर्थी की पिटाई की। एक साथी की पिटाई से प्रदर्शनकारी जब और ज्यादा उग्र होने लगे, के के सिंह को वहां से हटा दिया गया। उनके जाने के बाद सदर एसडीएम डाक बंगला पहुंच गए। जानकारी के लिए बता दें कि सोमवार को लगभग पाँच हजार से ज्यादा शिक्षक अभ्यर्थी डाक बंगला चौराहे पर प्रदर्शन कर रहे थे। प्रदर्शनकारियों का जत्था सचिवालय की ओर बढ़ रहा था, जिसे इनकम टैक्स के पास रोक दिया गया। उसके बाद अभ्यर्थी डाक बंगला पर आकर सड़क पर बैठ गए। इसी दौरान एक की पिटाई की गई। तो वहीं बड़ी खबर, तिरंगा के लिए छात्र को लठियाने वाले एडीएम के खिलाफ एक्शन लेगी नीतीश सरकार, तेजस्वी के फोन पर जांच हुआ शुरू। जी हां, उप मुख्यमंत्री तेजस्वी प्रसाद यादव ने patna में शिक्षक अभ्यर्थी पर हुए लाठीचार्ज को अफसोसजनक बताया है और कहा कि घटना की जानकारी मिलते ही जिला अधिकारी से बात की है और उन्हें कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। patna के जिलाधिकारी ने तत्काल जांच के लिए आदेश जारी कर दिया है। जिलाधिकारी के निर्देश पर patna सेंट्रल एसपी और उप विकास आयुक्त के नेतृत्व में जांच कमेटी गठित की गई है। कहा कि एडीएम ने खुद लाठीचार्ज क्यों किया, ऐसी क्या नौबत आ गई थी, इसकी जांच की जा रही है। दोषी पाए जाने पर संबंधित अधिकारी पर कार्रवाई होगी।
बड़ी खबर, patna के सारे इलाकों में धारा 144 लागू, 23 से 25 अगस्त तक नहीं कर सकेंगे धरना प्रदर्शन। जी हां, राजधानी patna में सोमवार को हुए हंगामे के बाद जिला प्रशासन ने सख्ती बरतनी शुरू कर दी है। अगले तीन दिनों तक patna सदर इलाकों के प्रतिबंधित क्षेत्रों में धारा 144 लागू कर दी गई है। इसमें डाक बंगला चौराहा, गांधी मैदान, बेली रोड और बोरिंग रोड के इलाके आएंगे। जानकारी के अनुसार गर्दनी बाग के चिन्हित स्थल को छोड़कर अन्य जगहों पर धरना प्रदर्शन एवं जुलूस को प्रतिबंधित कर दिया गया है। लगाई गई धारा 144 अगले तीन दिनों यानी 23 से 25 अगस्त तक प्रभावी रहेगी। वहीं बीजेपी सांसद सुशील मोदी ने कहा, नौकरी के बदले लाठियों से पिटवाना शुरू कर दिए Nitish Kumar. जी हां, पूर्व उप मुख्यमंत्री एवं राज्यसभा सदस्य सुशील कुमार मोदी ने सातवें चरण की शिक्षक भर्ती की मांग करने वाले छात्रों पर लाठीचार्ज की कड़ी निंदा की है। बीजेपी सांसद सुशील मोदी ने कहा कि शिक्षक नियुक्ति में विलंब के लिए मुख्यमंत्री Nitish Kumar सीधे जिम्मेदार है। सुशील मोदी ने कहा कि Nitish Kumar 15 साल से मुख्यमंत्री है और शिक्षा विभाग लगातार उनकी पार्टी जदयू के पास रहा है, इसीलिए उन्हें अपनी नाकामी स्वीकार करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि छात्रों की जायज मांग को अविलंब पूरा करने के बजाय नीतीश सरकार ने नौकरी मांगने वाले छात्रों की पिटाई कराई है। जिस एडीएम ने यह बर्बरता की है उसे निलंबित किया जाना चाहिए। मोदी ने कहा कि कारतूस प्रेमी नए शिक्षा मंत्री 20 लाख लोगों को नौकरी देने का वादा करते हैं, जबकि शिक्षक की नौकरी मांगने वालों पर डंडे बरसाए जाते हैं। बड़ी खबर, बाढ़ बारिश से छह राज्य बेहाल, राजस्थान में 200 और एमपी में 50 डैम ओवरफ्लो, प्रयागराज में 50,000 छात्रों का पलायन, patna में घाट डूबा। जी हाँ, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, हिमाचल और बिहार में पिछले 48 घंटों से भारी बारिश हो रही है। राजस्थान में 200 और मध्य प्रदेश में करीब 50 छोटे बड़े डैम ओवरफ्लो हो गए हैं। उत्तर प्रदेश में गंगा खतरे के निशान के ऊपर बह रही है और बिहार में ये खतरे के निशान के करीब है। हिमाचल प्रदेश में फ्लैश फ्लड और लैंडस्लाइड के 36 घटनाओं में 22 लोगों की जान चली गई है। वहीं बारिश से मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के बीच सड़क संपर्क टूट गया है। इधर राजस्थान के टोंक, बूटी, कोटा में शहरों में सड़क पर कई फीट पानी भर गया है। इन सभी राज्यों में मंगलवारों के लिए भी भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है, यानी अगले 48 घंटे से बारिश से राहत मिलने के आसार नहीं है। साथ ही आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पहाड़ी इलाकों में बारिश के चलते बिहार के कई जिलों की नदियां उफान पर है। नदियों के किनारे बसे गांवों को अलर्ट जारी किया गया है। कई जिलों में गंगा खतरे के निशान के करीब पहुंच गई है। पिछले 24 घंटे में patna समेत कई जिलों में बारिश के चलते मौसम में राहत मिली है। patna में सोमवार को भी भारी बारिश हुई। वहीं मौसम विभाग ने 20 जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। अगले 24 घंटे में तेज हवा और बिजली गिरने की आशंका है। मौसम विभाग लोगों को सावधान और सतर्क रहने की सलाह दी है।
बड़ी खबर, बीएड में सीटें नहीं भरने पर स्लाइड अप मौका दिया जाएगा, कुलपति का ऐलान। जी हाँ, CUET बीएड में नामांकन के लिए काउंसलिंग शुल्क जमा करने की तिथि 22 से बढ़ाकर 25 अगस्त तक कर दी गई है। इन छात्रों को 26 अगस्त तक नामांकन करा लेना है। नोडल विश्वविद्यालय ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय दरभंगा के कुलपति प्रोफेसर एसपी सिंह ने बताया कि पहले राउंड में कितना नामांकन होता है यह देखा जाएगा। सीटें अगर नहीं भरेगी तो छात्रों को स्लाइड अप का मौका दिया जाएगा। फिलहाल पहले मेगा सूची के आधार पर नामांकन चलेगा। एक सीट पर तीन छात्र सफल हुए हैं। प्रथम सूची में सैंतीस हजार दो सौ अभ्यर्थियों महाविद्यालय संस्थानों में नामांकन के लिए सीट आवंटित की गई है। इसमें अब तक बीस हजार पंद्रह अभ्यर्थियों ने आवंटित महाविद्यालय संस्थान को स्वीकार कर आंशिक शुल्क के रूप में तीन हजार रुपये जमा किए हैं। बड़ी खबर, राज्यपाल फागू चौहान और सीएम नीतीश की मुलाकात, बिहार के दो यूनिवर्सिटी में नए वाइस चांसलर। जी राज्यपाल सह कुलाधिपति फागू चौहान ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के परामर्श के बाद दो विश्वविद्यालय में नए कुलपतियों को नियुक्त किया है। वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय आरा के कुलपति के रूप में प्रोफेसर शैलेंद्र कुमार चतुर्वेदी तथा तिलका मांझी विश्वविद्यालय भागलपुर के कुलपति के रूप में प्रोफेसर जवाहर लाल की नियुक्ति की गई है। अगली बड़ी खबर, प्रतिपक्ष मेले की तैयारियों का जायजा लेने पहुंचे सीएम नीतीश, कहा गया में साल भर मिलेगा तर्पण के लिए फाल्गु नदी का जल। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि गया के फाल्गु नदी में प्रतिपक्ष मेला की अवधि के साथ साथ साल भर यहां तीर्थ यात्रियों के लिए जल की उपलब्धता रहेगी। फाल्गु नदी में बने rubber dam परियोजना की प्रगति का उन्होंने जायजा लिया और पदाधिकारियों को कई निर्देश दिया। सीता कुंड का निरीक्षण करते हुए मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को निर्देश दिया कि rubber dam से इस कुंड को जोड़ने के लिए मार्ग का निर्माण कराए। बड़ी खबर, भारत पाकिस्तान क्रिकेट मैच की कमेंट्री करेंगे बिहार के अभिषेक सानू। जी हां, भागलपुर के अभिषेक सानू एशिया कप में दुबई से भारत पाकिस्तान क्रिकेट मैच की कमेंट्री करेंगे। यह पहला मौका होगा जब अभिषेक सीधे स्टेडियम के कमेंट्री बॉक्स से आवाज का जादू बिखरेंगे। नारायणपुर प्रखंड से भरमनपुर गांव के रहने वाले युवक इससे पहले स्टूडियो में बैठकर कमेंट्री करते थे। आईसीसी से मान्यता प्राप्त चार नेटवर्क के लिए वह अपनी आवाज देंगे। कुछ दिनों में वह दुबई के लिए फ्लाइट पकड़ेंगे। एशिया कप 27 अगस्त से 11 सितंबर के बीच दुबई में खेला जाएगा। भारत पाकिस्तान का मैच 28 अगस्त को है। पूरे एशिया कप के दौरान वह कमेंट्री करते नजर आएंगे। बड़ी खबर, महंगाई और अग्निपथ योजना पर patna में पप्पू यादव के जाप हल्ला बोल पर लाठीचार्ज। जी हां, राजधानी patna में सोमवार को महंगाई, खाद्य पदार्थों पर बड़ी जीएसटी, अग्निपथ योजना और बेरोजगारी के खिलाफ जन अधिकार पार्टी ने राजभवन मार्च निकाला। जाप प्रमुख पप्पू यादव के नेतृत्व में सैकड़ों की संख्या में कार्यकर्ताओं ने नीतीश सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की।
नारेबाजी करते हुए कार्यकर्ता जब डाक बंगला चौराहा पहुंचे तो पुलिस ने उसके साथ नोकझोंक हो गई। मामले को बिगड़ता देख पुलिस ने पहले तो वाटर कैनल का इस्तेमाल किया, फिर उसके बाद लाठीचार्ज कर दिया। इस दौरान पप्पू यादव ने पीएम मोदी पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि 2024 के चुनाव में हमें हिटलर मोदी से मुक्ति चाहिए। अगर किसानों को दोगुनी एसएसपी देनी है तो मोदी से सत्ता वापस लेनी होगी। अग्निवीर योजना देश के युवाओं के लिए अभिशाप की तरह है। बिहार में अब सात दिनों में मिलेगा चरित्र प्रमाण पत्र, देरी पर सरकार सख्त, उठाया गया यह कदम। जी हाँ, बिहार में अब आम लोगों को चरित्र प्रमाण पत्र जारी करने में देरी करने या अटकाने वाले पदाधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। पुलिस महकमे से जुड़ी एससीआरबी के डीआईजी को इसकी समुचित मॉनिटरिंग की जिम्मेदारी सौंपी गई है। साथ ही पुलिस मुख्यालय ने इसे लेकर सभी जिलों को सख्त निर्देश भी जारी किया है। साथ ही थाना स्तर पर इस आदेश का पालन पूरी शिद्दत से करने के लिए कहा गया है। सूबे में चरित्र प्रमाण पत्र की सेवा को आरटीपीएस में शामिल किया गया है। इसमें निर्धारित समय सीमा सात के अंदर आवेदक को प्रदान करना देना है, परंतु थाना समेत अन्य स्तर के पदाधिकारियों और कर्मियों की लापरवाही के कारण ये सूचनाएं समय पर नहीं मिल पाती है। इस मसले के समाधान को लेकर गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव चैतन्य प्रसाद, सचिव जितेंद्र श्रीवास्तव, विशेष सचिव विकास वैभव समेत अन्य अधिकारियों की एक विशेष समीक्षा बैठक हुई थी। इसके बाद सभी जिला को यह निर्देश दिया गया कि वे चरित्र प्रमाण पत्र जारी करने में देरी करने के लिए दोषी पदाधिकारी या कर्मियों को चिन्हित करें और उनके खिलाफ कार्रवाई करें। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य में अब तक चरित्र प्रमाण पत्र बनवाने के लिए नौ लाख संतावन हजार आवेदन प्राप्त हो चुके हैं, जिसमें से करीब दो लाख सड़सठ हजार लंबित है। खबर, मिथिलांचल मखाना को मिला जीआई टैग, खुशी से झूम उठा मिथिलांचल। जी हाँ, केंद्र सरकार ने मिथिला मखाना को जियोग्राफिकल इंडिकेशन यानी कि जीआई टैग से सम्मानित किया है। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने ट्वीट करके कहा कि मिथिला मखाना जीआई टैग में पंजीकृत हो गया है। इससे मिथिला क्षेत्र के पाँच लाख किसानों को लाभ मिलेगा और कमाई भी अधिक हो सकेगी। बता दें कि मिथिला के मखाना को मिथिला मखाना नाम से जीआई टैग मिलने की सूचना से लोगों में हर्ष है। शनिवार को सोशल मीडिया पर यह खबर फैलते ही लोग एक दूसरे को फोन कर इसकी जानकारी लेने लगे। मिथिला के लोगों को लंबे समय से इसका इंतजार था। और बिहार के दो लाख से ज्यादा छात्राओं के लिए अच्छी खबर, सरकार बैंक अकाउंट में भेजेगी दस हजार रुपये। जी हाँ, वर्ष दो हजार इक्कीस के इंटर परीक्षा में प्रदेश भर से पाँच लाख चौबीस हजार एक सौ छप्पन छात्राएं सफल हुई थी। इनमें से तीन लाख दस हजार को प्रोत्साहन राशि मिल चुकी है। शेष दो लाख आठ हजार को मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना का लाभ इसीलिए नहीं मिल पाया है क्योंकि उनका आवेदन पोर्टल पर उपलब्ध नहीं हो पाए थे। अब शिक्षा विभाग प्रोत्साहन राशि से वंचित छात्राओं को जल्द योजना का लाभ दिलाने जा रहा है। राशि स्वीकृत के लिए वित्त विभाग को प्रस्ताव भेजा गया है। मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना के तहत इंटर पास करने वाले अविवाहित छात्राओं को दस दस हजार रुपये देने का प्रावधान है। माध्यमिक शिक्षा निदेशालय ने योजना से वंचित छात्राओं को राशि भुगतान की प्रक्रिया सुनिश्चित करने के लिए सभी जिला शिक्षा अधिकारियों को निर्देश दिया है। आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह बिहार के डेली न्यूज देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।